Rage on that beat, going crazy.
Hello friends, Azra HD here. So hope you all are fine. So आज हम बात करने जा रहे हैं Samsung Galaxy m31s को लेके, जो कि फ़ोन ऑफिशियली Pakistan के अंदर लॉन्च हो चुका है, रिसेंटली लॉन्च किया गया है। लेकिन मैं आपको पहले क्लियर कर दूं कि ये फ़ोन Pakistan में तो अभी लॉन्च हुआ है, लेकिन आपको ये फ़ोन ग्लोबली अगर मैं बात करूं तो अगस्त 2020 के अंदर आपको ये फ़ोन देखने को मिल जाता था, लेकिन Pakistan में रिसेंटली लॉन्च किया गया है। सो इस फ़ोन के बारे में सारी डिटेल जो है वो हम शेयर करेंगे। और इसके साथ अगर मैं बात करूँ इस फ़ोन की हाईलाइटेड features को लेके, जो कि सिर्फ दो होने वाले हैं। यहाँ पे इसका Camera जो सेटअप है वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी जो परफॉर्मेंस है वो यहाँ पे प्रोवाइड करके दे देगा। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ Battery टाइमिंग को लेके, तो Battery टाइमिंग जो है वो भी आपको इस फ़ोन के अंदर काफ़ी ज़्यादा बड़ी Battery जो है वो इस फ़ोन के अंदर देखने को मिल जाएगी। तो ओवरऑल जो फ़ोन है वो आपको काफ़ी ज़्यादा डिसेंट देखने को मिल जाएगा और इसकी जो प्राइस रेंज है वो भी काफ़ी ज़्यादा डिसेंट होने वाली है। इतनी ज़्यादा कोई हाई प्राइस इस फ़ोन की आपको देखने को नहीं मिलने वाली। तो इस फ़ोन की जो प्राइस है और इस फ़ोन के जो मेरे पर्सनल ओपिनियन है इस फ़ोन को लेके, वो मैं इस वीडियो के एंड में जाके आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा और अगर अब तक आपने इस चैनल को SCRIBE नहीं किया तो इस चैनल को SCRIBE कर लें, साथ ही ऑल के नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लें ताकि जैसे हम इस चैनल के ऊपर कोई वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले उसका मिल सके। सो स्टार्ट करते हैं विद इट्स Color. इस फोन में आपको जस्ट दो Color ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। जो फर्स्ट Color है वो आपको ब्लैक देखने को मिलने वाला है और जो सेकंड Color है वो आपको ब्लू के नाम से अवेलेबल हो जाएगा। और जो दोनों ही कलर्स हैं ब्लैक एंड ब्लू, वो आपको ग्रेडियंट लुक जो है वो यहाँ पे प्रोवाइड करके दे देंगे। और जो इस फोन की बैक साइड है वो आपको प्लास्टिक के अंदर देखने को मिलने वाली है और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ग्लॉसी लुक जो है वो यहाँ पे प्रोवाइड करके दे देगा। नेगेटिव पॉइंट ये है इस फोन का कि आपको जो स्क्रैचेस हैं वो आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलने वाले हैं इस फोन के अंदर। अगर आप स्क्रैचेस से बचना चाहते हैं तो आपको इस फ़ोन की बैक साइड के ऊपर केस जो है वो डेफिनेटली यूज़ करना होगा कि आप इस फ़ोन को स्क्रैच से प्रोटेक्ट कर सकें। Display को लेके बात कर लें तो इस फ़ोन का जो स्क्रीन साइज है वो आपको 6.5 इंचेस का देखने को मिल जाएगा, जो कि Super AMOLED touch screen होने वाला है। और यहाँ पे जो सपोर्ट है इसके साथ आपको HDR का जो सपोर्ट है वो भी ये फ़ोन प्रोवाइड करके दे देगा। और यहाँ पे इस फ़ोन के रेजोल्यूशन को लेके बात कर लें तो इस फ़ोन के जो रेजोल्यूशन है वो आपको 1080p बाय 2400 पिक्सल्स का जो रेजोल्यूशन है वो ये फ़ोन प्रोवाइड करके देने वाला है। और यहाँ पे जो प्रोटेक्शन है वो भी आपको देखने को मिल जाएगी, जो कि कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन होने वाली है, जिसका फ़ायदा यहाँ पे होने वाला है कि अगर आप स्क्रैचेस की बात करें या फिर दूसरे अगर आप प्रोटेक्शन को लेके बात करें तो आपको काफ़ी ज़्यादा जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पे फेस करने को नहीं मिलने वाली। आपको डेफिनेटली जो प्रोटेक्शन है वो यहाँ पे प्रोवाइड करके दे देगा। और यहाँ पे माइनर स्क्रैचेस जो है वो आपको इस फ़ोन के अंदर देखने को मिल जाएंगे। सो अगर आप इस फ़ोन के अंदर स्क्रीन प्रोटेक्टर का यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे माइनस पॉइंट ये है कि इस फ़ोन की बॉक्स को अगर आप देखें तो उसके अंदर आपको जो प्रोटेक्शन है, जो प्रोटेक्टर है इस फ़ोन के ऊपर, वो आपको देखने को नहीं मिलता, आपको एक्स्ट्रा जो है परचेज करना होगा। और यहाँ पे जो बैक कवर है इसके साथ वो भी आपको देखने को नहीं मिलने वाला। Design को लेके बात कर लें तो इस फोन का जो ओवरऑल वेट है वो आपको 203 ग्राम्स का देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे प्रैक्टिकली बात कर लें तो ज़्यादा हैवी वेट नहीं है, लेकिन आपको इतना ज़्यादा कोई लाइट वेट जो है इस फोन का वो भी देखने को नहीं मिलेगा।
क्योंकि इस फ़ोन की जो Battery है वो आपको काफ़ी ज़्यादा बड़ी दी गई है, तो ओवरऑल जो वेट है वो थोड़ा सा आपको ज़्यादा देखने को मिलने वाला है। और यहाँ पे बात कर लें इस फ़ोन के ओवरऑल Design को लेके, तो आपको फ्रंट साइड के ऊपर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की जो प्रोटेक्शन है वो भी देखने को मिलने वाली है। इसके साथ आपको जो बैक साइड के ऊपर प्लास्टिक का सपोर्ट दिया गया है और यहाँ पे जो ग्लॉसी लुक है वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा प्रोवाइड करके देने वाला है। इसके साथ बात कर लें इस फ़ोन के Camera सेटअप को लेके, जो कि बैक साइड के ऊपर आपको चार Camera सेटअप का जो ऑप्शन है वो दिया गया है। फ्रंट साइड के ऊपर सिंगल Camera दिया गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा शार्प जो इमेजेस है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी इसके साथ। और यहाँ पे बात कर लेते हैं इस फ़ोन के फिंगरप्रिंट सेंसर को लेके, क्योंकि ये जो स्क्रीन है इस फ़ोन की वो आपको Super AMOLED दी गई है, लेकिन यहाँ पे जो अंडर Display जो फिंगरप्रिंट सेंसर का जो ऑप्शन है वो आपको इस फ़ोन के अंदर देखने को नहीं मिलता। आपको जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो इस फ़ोन की राइट साइड के ऊपर दिया गया है, जो कि साइड माउंटेड जो फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा फास्ट वर्क करने वाला है एज़ कंपेयर टू अगर हम बात करें अंडर Display फिंगरप्रिंट सेंसर को लेके। और यहाँ पे आपको जो फेस लॉक का जो सपोर्ट है वो भी देखने को मिल जाएगा। अगर आप फेस लॉक ज़्यादा यूज़ करते हैं तो आप उसका भी यूज़ इस फ़ोन के अंदर डेफिनेटली कर सकते हैं। और यहाँ पे जो सिम स्लॉट्स को लेके बात कर लें तो इस फ़ोन के अंदर आपको दो सिम और एक मेमोरी कार्ड अगर आप एक साथ यूज़ करना चाहते हैं तो तीनों चीज़ें आप एक साथ जो है यूज़ कर सकते हैं। Camera सेटअप को लेके बात कर लें तो इस फ़ोन का जो Camera सेटअप है वो आपको बैक साइड के ऊपर Quad-camera सेटअप का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको जो मेन Camera है इस फ़ोन का वो 64 मेगापिक्सल का दिया गया है, जो कि वाइड एंगल Camera है। और यहाँ पे जो सेकंड Camera है वो आपको 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड Camera सपोर्ट करने वाला है। और जो थर्ड Camera है वो 5 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस दिया गया है। और जो फोर्थ Camera है वो भी आपको 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर के साथ अवेलेबल हो जाएगा। और वीडियो रिकॉर्डिंग को लेके बात कर लें तो मैक्सिमम आप इस फ़ोन से 4K 30 फ्रेम पर सेकंड तक की जो वीडियो रिकॉर्डिंग है वो शूट कर सकते हैं। और 1080p का जो ऑप्शन है वो भी दिया गया है, जो कि 30 फ्रेम पर सेकंड के ऊपर आप इजीली शूट कर सकते हैं। फ्रंट साइड के ऊपर सिंगल Camera दिया गया है, जो मेन Camera है फ्रंट साइड के ऊपर वो 32 मेगापिक्सल का वाइड एंगल Camera है। और वाइड एंगल शॉट्स अगर आप ज़्यादा लेना चाहते हैं तो इस फ़ोन से फ्रंट साइड के ऊपर आप इजीली शूट कर सकेंगे। और वीडियो रिकॉर्डिंग जो है वो फ्रंट साइड के ऊपर आप 4K 30 फ्रेम पर सेकंड तक की शूट कर सकते हैं। और 1080p का जो ऑप्शन है वो भी दिया गया है, जो कि 30 फ्रेम पर सेकंड तक की जो वीडियो है वो फ्रंट साइड से आप इजीली शूट कर सकते हैं। इसके अलावा भी अगर मैं बात करूं Camera को लेके तो आपको काफ़ी ज़्यादा और ऑप्शन जो है वो भी देखने को मिल जाएंगे Camera से रिलेटेड। और यहाँ पे फ्रंट और बैक साइड के ऊपर आपको जो नाइट मोड का जो फैसिलिटी है वो भी देखने को मिल जाएगी। और इसके साथ अगर आप फ्रंट साइड से स्लो मो शूट करना चाहते हैं वीडियो तो आप वो भी शूट कर सकते हैं। और इसके अलावा जो Color कॉम्बिनेशन है इस फ़ोन के Camera को लेके और जो Color कंट्रास्ट है, सैचुरेशन जो है वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा डिसेंट देखने को मिल जाएगी। सो ओवरऑल जो पैकेज है Camera को लेके अगर आप इस फ़ोन को परचेज करते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिल जाएगा। Internal सेटअप को लेके बात कर लें तो इस फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपको एंड्रॉइड 10 का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि One UI 2.5 का जो लेटेस्ट वर्जन है वो भी आपको इस फ़ोन के अंदर देखने को मिलने वाला है, जो कि सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस जो है ओवरऑल वो आपको काफ़ी ज़्यादा डिसेंट प्रोवाइड करके दे देगा। इसके साथ बात कर लेते हैं इस फ़ोन के चिपसेट को लेके। तो इस फ़ोन के अंदर आपको एक्सिनोस का 9611 का जो चिपसेट है वो भी देखने को मिल जाएगा, जो कि एक गेमिंग प्रोसेसर तो नहीं है, लेकिन आपको एक डिसेंट जो परफॉर्मेंस है अगर आप गेमिंग को लेके बात करें तो आपको प्रोवाइड करके दे देगी। पबजी को लेके बात कर लें तो पबजी जैसी गेम्स जो है वो भी अगर आप इस फ़ोन के अंदर प्ले करना चाहते हैं तो आपको हाई सेटिंग्स के ऊपर अगर आप शिफ्ट करेंगे तो आपको जो माइनर लैग है और यहाँ पे जो हीटअप की जो प्रॉब्लम है माइनर सी वो आपको फेस करने को मिल सकती है प्रॉब्लम। लेकिन अगर आप लो सेटिंग्स के ऊपर प्ले करते हैं किसी भी गेम्स को तो आपको जो प्रॉब्लम है वो ज़्यादा फेस करने को नहीं मिलेगी, आप इजीली प्ले कर सकते हैं। और यहाँ पे बात कर लेते हैं इस फ़ोन की रैम्स को लेके। सो pakistan के अंदर जो वेरिएंट लॉन्च हुआ है वो सिक्स जी बी रैम के साथ आता है, जिसकी Internal स्टोरेज जो है वो आपको 128 की देखने को मिल जाएगी। Battery को लेके बात कर लें सो इस फ़ोन की जो Battery है वो इस फ़ोन का मेन हाईलाइटेड फीचर है, क्योंकि इस फ़ोन के अंदर आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की Battery दी गई है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बड़ी Battery है। अगर आपका यूजेज ज़्यादा भी है फ़ोन को लेके तो आप इजीली एक दिन तक जो है इस फ़ोन की जो Battery है वो एंड कर सकते हैं, या हो सकता है एक दिन से ज़्यादा भी जो है आपका जो Battery है वो यहाँ पे एंड हो जाए। और यहाँ पे बात कर लेते हैं इस फ़ोन की फास्ट चार्जिंग को लेके। तो फास्ट चार्जिंग का जो ऑप्शन है वो भी आपको इस फ़ोन के अंदर देखने को मिल जाएगा। ये फ़ोन जो है वो 25 वॉट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करने वाला है, लेकिन जो चार्जर आपको देखने को मिलने वाला है इस फ़ोन के साथ वो आपको 15 वॉट का देखने को मिलने वाला है चार्जर। और यहाँ पे अगर मैं बात कर लूँ इस फ़ोन की रिवर्स चार्जिंग को लेके, तो रिवर्स चार्जिंग का जो ऑप्शन है वो भी इस फ़ोन के अंदर देखने को मिल जाएगा। इसका फ़ायदा यहाँ पे होने वाला है कि अगर आप ट्रैवल ज़्यादा करते हैं, आप इस फ़ोन के साथ दूसरी डिवाइसेस को भी चार्ज कर सकते हैं, या हो सकता है आपका जो फ़ोन है आप इसको फ़ोन को चार्ज कर सकते हैं, या फिर जो दूसरी डिवाइसेस आपके एयरपॉड्स हो गए, आपके एयरबड्स हो गए, वो भी आप चार्ज डेफिनेटली कर सकेंगे। तो ये थी कुछ इस फ़ोन की ओवरऑल डिटेल्स। और लास्ट में बात कर लेते हैं कुछ इस फ़ोन की प्राइस और कुछ मेरे पर्सनल ओपिनियंस को लेके। तो यहाँ पे इस फ़ोन की जो प्राइस है पाकिस्तानी मार्केट के अंदर अराउंड 47,999 की जो प्राइस है वो आपको देखने को मिल जाएगी। और आप इस फ़ोन को दराज से भी जाके परचेज़ कर सकते हैं और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है दराज की वेबसाइट का वो आपको अवेलेबल हो जाएगा, आप वहाँ से जाके इसको ईजिली परचेज़ कर सकते हैं। इसके साथ बात कर लेते हैं कुछ मेरे पर्सनल ओपिनियंस को लेके, और यहाँ पे क्वेश्चन भी ये आ जाता है कि इस फ़ोन को परचेज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पे मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि अगर आपकी प्राइस रेंज है इस फ़ोन को लेने के लिए तो आप डेफिनेटली इस फ़ोन के ऊपर शिफ्ट हो सकते हैं, क्योंकि इस फ़ोन के अंदर जो ओवरऑल पैकेज है वो आपको काफ़ी ज़्यादा डिसेंट देखने को मिल जाता है। जो Camera क्वालिटी है वो भी आपको डिसेंट दी गई है, काफ़ी ज़्यादा शार्प जो इमेजेस है वो भी आपको देखने को मिल जाती है। फ्रंट साइड के ऊपर स्लोमो का ऑप्शन दिया गया है, अगर आप टिकटॉक ज़्यादा यूज़ करते हैं तो आपको जो फैसिलिटी है वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने को मिल जाती है स्लोमो को लेके। और यहाँ पे आपको जो नाइट मोड की फैसिलिटी है वो भी आपको देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे जो फिंगरप्रिंट सेंसर की बात कर लें तो वो भी काफ़ी ज़्यादा फास्ट वर्क करने वाला है, Display काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिया गया है, Battery टाइमिंग काफ़ी ज़्यादा बड़ी है। तो ओवरऑल एक डिसेंट पैकेज है। लेकिन यहाँ पे एक माइनस पॉइंट ये है इस फ़ोन को लेके जो कि इस फ़ोन का चिपसेट होने वाला है। आपको जो स्पीड है और जो, अ, प्रोसेसर है इस फ़ोन का, जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है वो आपको इतनी ज़्यादा अच्छी देखने को नहीं मिलने वाली। अदरवाइज जो ओवरऑल पैकेज है वो एक डिसेंट है। अगर आप इस फ़ोन को परचेज करने में इंटरेस्टेड हैं तो डेफिनेटली कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। पीस।